नमस्कार, आज हम घर में अंकुरित डाल करेंगे, डाल के अंकुर निकालेंगे, वाक्या मज़ेदार अंकुर निकले हुए हैं, हम इसे मार्किट से भी ले सकते हैं, लेकिन घर में भी बहुत असानी से डाल के अंकुर निकाले जा सकते हैं, अंकुरित डाल बनाई जा सकते ह ये मोठ दाल है, चलिए अब हम अंकुरित करते हैं, मोठ दाल ले ली है, इसको दो से तीन बार पानी से दो कर पीने के पानी में भिगो दिया था, साथ से आठ गंटे, भिगोने से पहले दाल ऐसी थी, छोटी, ब्राउन, रंग की, इसे मोठ या मोठी कहा जाता है, साथ से आ हमने इस दाल को अच्ची तरह से पानी से निकाल दिया, इसको चान लिया है, अब हम इसके अंकुर बनाएंगे, एक स्टेनर या चन्नी लेंगे, और बिगी हुई दाल को उसमें डाल कर हलके हाथ से उसको फिला देंगे, उसके बाद हम एक गीला कपड़ा लेंगे, तोलिया जा सूती कपड़ा भिगा हुआ लेंगे, और उसको दाल के ऊपर रख देंगे, उसके बाद हम एक प्लेट लेंगे, और प्लेट के ऊपर कटोरी रख देंगे, कटोरी के ऊपर चन्नी को रख देंगे, और चारो तरब स हवा लगने से इसमें अंकुर अच्छी तरह से आ जाएंगे एक दिन के लिए इसको ऐसे ही रख देंगे एक दिन के बाद जो डाल है वाह क्या अंकुर इसके अच्छी तरह से निकल आए हैं इसे हम फ्रीज में रखकर भी एक हफ्ते तक टाइट कंटेनर में रखका यूज कर सकते हैं मेरी वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का बटन दवा दीजिए इसकी चार्ट बनाएए मज़ा लीजी और यह बहुत हेल्दी होती है देखने के लिए आपका धन्यवाद नमस्कार